फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे फेमस इंडियन पोइट और राइटर Rabindranath Tagore की एक पोयम के बारे में जिसका नाम है Vocation. फ्रेंड्स, Vocation का मतलब होता है रोज़गार या धंधा, और इस पोयम में ऐसे ही वोकेशंस को डिस्कस किया गया है। ये जो पोयम है ये एक छोटे बच्चे के नज़रिए से कही गई है और ये जो छोटा बच्चा है ये अपने आसपास की सराउंडिंग्स में जो लोग हैं उन्हें देखता है कि वो किस तरह के काम कर रहे हैं और उससे उनकी जो रूटीन है, उनकी जो डेली लाइफ है वो कैसी हो चुकी है। अब इस तरह के लोगों को देखकर वो भी अपने फ्यूचर को इमेजिन करता है और सोचता है कि वो भी बड़ा होकर उनकी तरह बनेगा और तब वो भी अपनी ज़िंदगी में ऐसी कुछ चीज़ें कर पाएगा जो वो करते हैं। लेकिन क्या उसका ये नज़रिया, उसकी ये सोच सही है या उसे समझने में गलती हो रही है, मिस्टेक हो रही है, ये हम पोएम पढ़ेंगे तो और भी बेहतर समझेंगे। अब फ्रेंड्स, अगर बात करें राइटर की तो Rabindranath Tagore एक इंडियन पोइट और राइटर थे और साथ ही द बार्ड ऑफ बंगाल और गुरुदेव के नाम से भी फेमस थे। उनका जन्म हुआ था 7 मई 1861 में और उनकी डेथ हुई थी 7 अगस्त 1941 में। साथ ही वो एक म्यूजिशियन और आर्टिस्ट भी थे और उन्हें नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर भी मिला था 1913 में उनकी फेमस वर्क गीतांजलि के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अब इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। When the gong sounds ten in the morning, यानी जब सुबह के 10 बजे, जो गोंग, गोंग का मतलब होता है घंटा, बड़ा वाला जो घंटा होता है जिसकी आवाज़ थोड़ी ज़्यादा ज़ोर से होती है, उसकी जब आवाज़ सुनाई देती है, गोंग की साउंड सुनाई देती है सुबह 10 बजे, and I walk to school by our lane, और मैं क्या करता हूँ, अपनी स्कूल को चल कर जाता हूँ। कैसे? तो अपनी लेन से, अपनी गली से होकर के। लेन यानी गली होती है जो छोटी सी सड़क होती है, उस पर से चलता हुआ मैं स्कूल जाता हूँ। Every day I meet the hawker crying, और हर दिन मेरी मुलाकात होती है उस हॉकर से, उस फेरी वाले से जो सामान बेचता है रोड पर चिल्ला चिल्ला कर, और वो क्राइंग यानी चिल्ला चिल्ला कर अपना सामान बेच रहा होता है। क्या कहता है वो? बैंगल्स, क्रिस्टल बैंगल्स, यानी चूड़ियाँ, कांच की चूड़ियाँ। ये जो हॉकर है ये चूड़ियाँ बेच रहा है और रोज़ ही जो हमारा पोएट है, हमारा नैरेटर है, वो इसे देखता है।
There is nothing to hurry him on, यानी कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो उसे हरी करवाए, जो उसकी स्पीड बढ़ाए, उसे आगे बढ़ने के लिए कहे। लेकिन हमारे नैरेटर के पास एक ऐसी चीज़ है और वो है वो घंटा, घंटे की जो आवाज़ है वो उसकी स्पीड बढ़ा देती है। There is no road he must take, ऐसी कोई भी सड़क नहीं है, ऐसा कोई रास्ता नहीं है जहाँ उसे जाना हो उस फेरी वाले को। लेकिन हमारे नैरेटर को जाना होता है, कहाँ जाना होता है तो उसके स्कूल के रास्ते पर। No place he must go to, ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ उसे जाना चाहिए, लेकिन नैरेटर को स्कूल जाना होता है। No time when he must come home, और ना ही ऐसा कोई फिक्स्ड उसके पास समय है जब उसे घर लौट जाना चाहिए, लेकिन नैरेटर चूंकि एक स्कूल जाने वाला बच्चा है तो उसके लिए ये नियम है। तो यहाँ पर ये जो बच्चा है वो देखता है कि ये जो हॉकर है, फेरी वाला है, उसकी लाइफ में कोई पाबंदिशें नहीं है और वो जैसे चाहे अपनी लाइफ जी रहा है। I wish I were a hawker spending my day in the road crying bangles crystal bangles, यानी मैं चाहता हूँ, मेरी इच्छा है कि मैं भी एक हॉकर होता, एक फेरी वाला होता और पूरे दिन सड़क पर क्या करता, बैंगल्स क्रिस्टल बैंगल्स, चूड़ियाँ कांच की चूड़ियाँ, ये कहता हुआ घूमता। मुझे भी इतनी ही फ्रीडम, इतनी ही आज़ादी मिलती तो कितना मज़ा आता। लेकिन इसके पीछे की जो मजबूरी होती है, इसके पीछे जो प्रॉब्लम्स होती हैं, वो ये छोटा बच्चा नहीं समझ पा रहा। When at four in the afternoon I come back from school, यानी जब चार बजे दोपहर के समय मैं स्कूल से लौट कर आता हूँ। I can see through the gate of that house the gardener digging the ground, तो मैं देख सकता हूँ, क्या देख सकता हूँ, तो उस हाउस, उस घर के गेट से जहाँ पर एक गार्डनर, एक माली जो है वो ज़मीन को डिग कर रहा है, उसे खोद रहा है। यानी माली का तो काम ही होता है ज़मीन खोदना, पेड़ पौधे लगाना, तो ऐसा करते मैं एक माली को देखता हूँ। He does what he likes with his spade, यानी उसे जो अच्छा लगता है वो करता है वो अपनी स्पेड के साथ। स्पेड तो आपको पता ही होगा फ्रेंड्स, तो ये होती है स्पेड। तो इससे माली क्या करता है, ज़मीन खोदता है। He soils his clothes with dust, और साथ ही वो अपने कपड़ों को क्या करता है, ख़राब कर देता है, गंदा कर देता है डस्ट से, धूल मिट्टी से। Nobody takes him to task, कोई भी जो है वो उसे पनिश नहीं करता, उसे डांटता नहीं है उसके काम के लिए। If he gets baked in the sun और गेट्स वेट, चाहे वो धूप में खुद को जला ले या भींग जाए, कोई उसे पनिश नहीं करता, कोई उसे डांटता नहीं है, लेकिन मैं ऐसा करूँगा तो मुझे डांट पड़ जाएगी।
I wish I were a gardener digging away at the garden with nobody to stop me from digging. तो अब ये बच्चा कहता है कि मैं चाहता हूँ काश मैं भी एक गार्डनर होता, एक माली होता और इसी तरह गार्डन में खुदाई करता, जहाँ कोई मुझे ऐसा करने से नहीं रोकता। यानी बचपन के समय में जिस तरह से खेलना कूदना, मिट्टी में खेलना पसंद होता है, तो मुझे लग रहा है ये गार्डनर भी वही कर रहा है और ख़ुद को एंजॉय कर रहा है। तो काश मैं भी ऐसा ही करता, कितना मज़ा आता। Just as it gets dark in the evening and my mother sends me to bed. अब जैसे ही अंधेरा होता है शाम के वक्त और मेरी माँ जो है वो मुझे बिस्तर पर सुला देती है, मुझे सोने भेज देती है। I can see through my open window the watchman walking up and down. तो मैं अपनी खुली हुई खिड़की से देख सकता हूँ। किसे देख सकता हूँ? तो जो वॉचमैन है, और वो क्या कर रहा है, वो सड़क पर घूम रहा है। यानी मुझे तो सोना पड़ रहा है, लेकिन वो वॉचमैन आज़ाद है, फ्री है और वो सड़क पर घूम सकता है। The lane is dark and lonely. जो गली है वो अंधेरी है और साथ ही लोनली है, वहाँ कोई नहीं है। And the street lamp stands like a giant with one red eye in its head. और जो स्ट्रीट लैम्प है, जो सड़क पर स्ट्रीट लैम्प है, वो किसी जाइंट की तरह, किसी राक्षस की तरह लगता है जिसकी एक लाल आँख है। यानी जिस तरह स्ट्रीट लैम्प में वो रेड कलर की रोशनी आ रही है, वो बिल्कुल एक राक्षस की तरह लग रहा है और वो जो रोशनी है, जो बल्ब है, वो उसकी आँख लग रही है। The watchman swings his lantern and walks with his shadow at his side. जो वॉचमैन है वो क्या करता है, अपनी लैंटर्न, लैंटर्न यानी जो लालटेन होती है, उसे स्विंग करता है, उसे झुलाता है और साथ ही चलता जाता है और उसके साथ चलती है उसकी परछाई, जो कि किससे बन रही है, तो उस लैंटर्न से। यानी भले ही ये जो गली है वो लोनली है, लेकिन ये वॉचमैन लोनली नहीं है, उसके साथ हमेशा उसकी परछाई रहती है। And never once goes to bed in his life. और अपनी पूरी ज़िंदगी में वो कभी भी बेड नहीं जाता, कभी सोता नहीं है, हमेशा यूँ ही घूमता रहता है। लेकिन मुझे तो सोना पड़ रहा है। I wish I were a watchman walking the street all night. तो अब मैं चाहता हूँ कि काश मैं भी एक वॉचमैन होता और इसी तरह रात के समय सड़कों पर घूम पाता। Chasing the shadows with my lantern. और साथ ही जो परछाइयाँ होती उनका मैं पीछा करता, कैसे, तो अपने इस लालटेन के साथ, इस लैंटर्न के साथ। यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम एक बच्चे की इमेजिनेशन और उसकी थॉट्स को दिखाती है कि किस तरह एक छोटा बच्चा जो है हर चीज़ में एक पॉजिटिव एस्पेक्ट ढूंढता है और किस तरह उसके आसपास की सराउंडिंग जो है वो उसे मोटिवेट कर रही है, वो अपने फ्यूचर को सोच रहा है।
तो फ्रेंड्स, ये थी Rabindranath Tagore की पोएम Vocation. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।